हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पंकज, आप देख रहे हैं Yadav Garage चैनल। चलिए शुरू करते हैं। आज हमारे सामने खड़ी हुई है grand i10 sports 2019 model petrol version है, फर्स्ट ओनर है। गाड़ी चली है केवल इकतीस हज़ार चार सौ किलोमीटर। गाड़ी आपको जो मिल रही है वो है चार लाख पैंसठ हज़ार रुपये, फाइनेंस हो जाएगा तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये। कॉन्टैक्ट नंबर आपको पता ही है गाइस, वो है nine four two five two five seven eight one eight three one, ये नंबर है। ये कार की पूरी डिटेल है, आप देख सकते हैं। महिंद्रा फाइनेंस की तरफ से आप हमें फाइनेंस करवा दूंगा। अगर किसी को गाड़ी चाहिए तो मुझे कांटेक्ट करके बता दें गाइस। तो इसके है ना आगे मैं पूरी जानकारी दे दूँ। वाइट कलर है, सामने हुंडई का लोगो मिल जाता है लगा हुआ, आप सामने देख सकते हैं। बम्पर ग्रिल आपको ब्लैक मिल जाएगी, नेम प्लेट के लिए ब्लैक जगह स्पेस है, ठीक है। एलईडी कुछ इस तरीके से मिलेगी, हेलोजन बल्ब वाली एलईडी मिलती है इसमें, ठीक है। अंदर हेलोजन बल्ब लगे हैं, साइड में आपको इंडिकेटर मिल जाता है। टायर साइज़ की बात करूं तो आपको एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह इंचेस का टायर मिल जाता है, विदाउट एलो व्हील मिलेगा। यहाँ पर इंडिकेटर दिया हुआ है, O R V M manually है, हाथ से एडजस्टेबल करना पड़ता है इस तरीके से। और ये वाली जो है ना कांच का जो अंदर है ना वो है ना मशीन से होगा, तो वहाँ पे बटन दिया हुआ है गाइस, ठीक है। ओ आर वी एम पे कोई भी इंडिकेटर नहीं दूंगा क्योंकि साइड में दिया हुआ है। साइड प्रोफाइल कुछ इस तरीके से मिलेगी। बैक प्रोफाइल अगर आप जाओगे तो यहाँ पर grand i10 लिखा हुआ है, हुंडई लिखा हुआ है बीच में, ठीक है। और ये 1.2 लीटर में इसका इंजन आता है। और यहाँ पर आपको बैक लाइट पे यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाता है और ये ब्रेक लाइट मिल जाती है। तो बैक प्रोफाइल कुछ इस तरीके से है। और सेकंड साइड प्रोफाइल मैं आपको दिखा देता हूँ, बैक पूरी देख लो गाइस। और सेकंड साइड प्रोफाइल आपको कुछ इस तरीके से मिलेगी। गाड़ी के अंदर ग्यारह सौ छियासी से लेकर ग्यारह सौ <coughs> एक सेकेंड एक सेकेंड <coughs> सॉरी गाइस, ग्यारह सौ छियासी से लेकर ग्यारह सौ संतानवे सीसी का आपको इसके अंदर इंजन मिल जाता है, जो कि मैक्स पावर निकालता है पैंसठ पॉइंट उनतालीस बी एच पी की, जो कि जाती है इक्यासी सौ पॉइंट छियासी बी एच पी तक। और टॉर्क निकालता है एक सौ नब्बे पॉइंट चौबीस एन एम, जो कि जाता है एक सौ तेरह से पचहत्तर एन एम पर। सत्रह से चौबीस का माइलेज दे देती है ये गाड़ी, जो कि काफ़ी अच्छी है भाई, इतना माइलेज तो बेहतरीन है। अभी इसके और फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ, जितने भी हैं सारे के सारे। स्पोर्ट्स में ये सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं, क्योंकि भाई गाड़ी है, गाड़ी में ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ग्यारह सौ संतानवे सीसी का इंजन ही मिलता है इसके अंदर। अब मैं आपको बता देता हूँ, ये ना जैसे मैक्स पावर पे जो आरपीएम जाता है ना वो कितना जाएगा, इक्यासी पॉइंट छियासी बी एच पी पे आपका आरपीएम जाएगा छः हज़ार आरपीएम, और मैक्स टॉर्क जाएगा एक सौ तेरह पॉइंट पचहत्तर एन एम, जो कि चार हज़ार आरपीएम जाता है। सेटिंग कैपेसिटी पाँच मिल जाएगी। फ्यूल टैंक की अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के अंदर, बॉडी आपको हैचबैक मिल जाती है। एक सौ पैंसठ एम एम इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा है। ये देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आएगा हमारा ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पैंसठ एम एम का, ये देखो पूरा प्रॉपर। और ये रहा हमारा फ्यूल टैंक सामने, जिसमें आपको तैंतालीस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है गाड़ी के अंदर। अब आते हैं गाड़ी के पूरी लंबाई की, जो जो गाड़ी की लंबाई है वो सैंतीस सौ पैंसठ एम एम होने वाली है। चौड़ाई आपको मिलने वाली है सोलह सौ साठ एम एम की, ये वाली आगे से देख लो चाहे पीछे से सोलह सौ साठ एम एम मिल जाएगी। और इसके बाद में गाड़ी का जो व्हील बेस है वो आपको चौबीस सौ पच्चीस एम एम का मिल जाता है। ये रहा व्हील बेस चौबीस सौ पच्चीस एम एम। गाड़ी का पूरा वजन मिल जाता है आपको।
ग्यारह सौ साठ के जी का, ठीक है। रियर हेडरूम आपको 920 एम mm मिल जाएगा। इसके बाद में गाड़ी की जो हाइट है बैक से नापी जाती है वो आपको 1520 एम mm मिल जाएगी। ये सारी चीज़ें मिलने के बाद में इसके अंदर जो फीचर्स हैं ना वो काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। मल्टी फंक्शंस, स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा, ठीक है। Power adjustable rear view mirror मिल जाते हैं, एडजस्टेबल मिल जाते हैं, आप एडजस्ट कर सकते हो उन्हें। टच स्क्रीन मिल जाता है, ये सारी चीज़ें। टच स्क्रीन नहीं मिलता है इसके अंदर गाइस, ठीक है। वो टॉप वेरिएंट में मिलता है, ये सेकंड टॉप है ना, इसलिए इसमें टच स्क्रीन नहीं मिलेगा। ये तो हो गया भाई कुछ गाड़ी की प्राइस के बारे में और सारी चीज़ें, इंजन विंजन सारी चीज़ें मैंने आपको कंप्लीट कर दी। अब चलते हैं फ्रंट ओपन करेंगे इसका। यहाँ पर देखो तो चारों विंडो पावर मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक मिल जाता है, चाइल्ड लॉक मिल जाएगा और ये हमारा एडजस्ट करने के लिए मिरर मिल जाता है ये वाला, ठीक है। क्लिच ब्रेक एक्सीलेटर मिल जाएगा और यहाँ पर हेडलाइट सेट करने के लिए मिल जाएगा। लाइट आपको कितनी सेट करनी, चाबी कुछ इस प्रकार से मिलती है इसकी। इसमें आपको दो ही ऑप्शन रहते हैं, लॉक और अनलॉक का। यहाँ पर सीट एडजस्टेबल कर सकते हो, यहाँ से आप अपना फ्यूल टैंक ओपन कर पाओगे। गाड़ी गाइस पानी आ गया, पानी आ गया, मैंने गाड़ी बंद कर दी, पानी आ गया, गाड़ी वॉश भी हो जाएगी मेरी। तो यह है इसका इंटीरियर डिज़ाइन पूरा आप देख सकते हैं। माचिस किसी की पड़ी हुई है क्लाइंट की, इसको इसके अंदर रख देते हैं। ग्लव बॉक्स कुछ इतना बड़ा आता है, सामान पूरा आ जाएगा ग्लव बॉक्स के अंदर। यहाँ पर एसी के वेंट्स गोल आते हैं, साइड वाले भी गोल एसी के वेंट्स आ जाते हैं। यहाँ पर आपका पूरा हेडलाइट का फंक्शंस दिया हुआ है और यहाँ पर आपका क्या नाम है इसका दिया हुआ है वाइपर का, वाइपर भी हमको चलाना पड़ेगा। अभी हैंडल पे अगर आप बात करो तो यहाँ पर आपको मोड चेंज करने के लिए दिया हुआ है, यहाँ पर वॉल्यूम के बटन दिए हुए हैं, ये फ़ोन के बटन दिए हुए हैं, रीसेट और ट्रिप के बटन दिए हुए हैं। मतलब हैंडल पे सारे ही कंट्रोल हैं। चाबी यहाँ लगेगी गाइस, चाबी लगा दी और गाड़ी का मीटर कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इकतीस हज़ार पाँच सौ चौवन किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी, ठीक है। स्पीडोमीटर पे 200 की स्पीड दिखा रहा है, आरपीएम मीटर पे 8000 आरपीएम दिखा रहा है। ये पेट, ये हीटिंग का साइन है और ये पेट्रोल का पूरा ये है मीटर। यहाँ पर हुंडई का लोगो मिल जाता है, एयरबैग की बैजिंग मिल जाती है हैंडल के ऊपर। यहाँ पर एसी के पूरे कंट्रोल्स दिए हुए हैं। नीचे आप आओगे तो 12 वोल्ट का मैक्स 180 वाट चार्जर दिया हुआ है, ऑक्स यूएसबी। यहाँ पे छोटा सा एक जगह दी हुई है कुछ भी सामान रखने के लिए। पाँच स्पीड गियर आगे के लिए है, एक बैक गियर दिया हुआ है गाइस, दो का फोल्डर दिए हुए हैं और ये हमारा हैंड ब्रेक और पीछे भी एसी दिया हुआ है इसके अंदर। इसके अंदर आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं, बोतल रखने के लिए जगह मिल जाती है गेटों पे। तो आपको ये गाड़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताएं गाइस। सनमाइजर पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा साइड वाले पे, और सेकंड वाले पे आपको मिल जाएगा एयरबैग की बैजिंग और अंदर भी एयरबैग की बैजिंग, और यहाँ पे मिल जाएगा आपको एक मिरर देखने के लिए। लाइट कुछ इस तरीके से गाइस। ये है हमारा I R V M भाई, इस तरीके से मैनुअली आप मैनुअली सेट कर सकते हैं। और ये है कुछ इसका बैक का इंटीरियर, और ये हमारा हेडरेस्ट इसी में इनबिल्ड आता है। तो आपको गाड़ी कैसी लगी मुझे कमेंट करें and guys like share subscribe my channel. Thanks for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय। पानी पानी।